हेलो Dosto Namskar, हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी दोस्तों का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे एक नए तरह का Langot बनाने की जानकारी। इसकी कटिंग और सिलाई दोनों हम आपको बताएंगे इसी वीडियो में। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि Langot गर्मियों में पहनने के लिए बहुत अच्छा होता है, फ़ायदेमंद होता है और फिटनेस भी सही रहता है। Langot पहनने से क्या होता है कि हाइड्रोसील की हाइड्रोसील होने की संभावनाएँ कम हो जाती हैं और खेल कूद में भी स्टूडेंट लोग पहनते हैं। आपके घर में कोई स्टूडेंट है, अगर खेल कूद करता है, क्रिकेट खेलता है, तो उसके लिए भी Langot पहनना बहुत आवश्यक होता हो जाता है। तो ऐसे में आप अपने घर पर ही Langot अच्छे से बना सकते हैं और उसको बच्चे लोग, बूढ़े बुजुर्ग लोग सभी लोग पहन सकते हैं। तो आइए जान लेते हैं कि एक सिंपल Langot कैसे बनता है। तो इसके लिए आपको एक मीटर कॉटन के कपड़े चाहिए। Langot हमेशा कॉटन के कपड़े में ही पहने, चाहे कलर जो भी आपको पसंद है। तो हमने एक मीटर कपड़ा लिया हुआ है, आप देख सकते हैं। तो इसी में हम आपको Langot की कटिंग बताएंगे और इसकी स्टिचिंग भी बताएंगे। तो वीडियो हमारे साथ बने रहिए। अगर वीडियो पसंद आए तो आप शेयर लाइक ज़रूर करिएगा और हमारे चैनल को सिलाई सीखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो आइए सीख लेते हैं कि एक Langot कैसे बनाया जाता है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, सबसे पहले इसकी कटिंग की साइज हम आपको बता देते हैं देते हैं कि अगर आपको अगर चौंतीस इंची कमर से लेकर के छत्तीस इंची, अड़तीस इंची या चालीस इंची तक कमर बनाना है तो आप इसी हिसाब से बना सकते हैं जिस हिसाब से हम आपको बता रहे हैं। तो सबसे पहले ये जो ये ये कोना है, आप देख सकते हैं, ये कोना लेना है आपको और इसको आपको इस तरह से ऐसा घड़ी करना है, ऐसे आपको घड़ी कर लेना है। तो ये पल्ला हमने देख देख सकते हैं आप ऐसा रखा हुआ है। और ये जो है, अब इसको हम यहाँ से जो ये भाग है इसको हम यहाँ से लंबाई नाप लेंगे इसकी कमर की। तो जैसा कि हम छत्तीस इंची अगर कमर बनाना चाह रहे हैं तो सबसे पहले हम यहाँ छत्तीस इंची नापेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ से यहाँ तक हमने छत्तीस इंची नापना है हमें। तो जैसा कि हमने यहाँ निशान लगा दिए, यहाँ हमने निशान लगाया हुआ है। अब यहाँ से हम छत्तीस इंची हम यहाँ तक ले जाएंगे। तो आपको दो इंची और एक्स्ट्रा लेना है, छत्तीस दूनी अड़तीस इंची आपको लेना है, थर्टी एट इंच, क्योंकि इसमें ऊपर जो थोड़ा सा फोल्ड होता है नाड़ी डालने के लिए, नाड़ी जब लगाएंगे आप साइड में तो यहाँ फोल्ड करना पड़ेगा, इसलिए आपको यहाँ थोड़ा सा ज़्यादा एक इंची दो इंची चौड़ाई ज़्यादा लेना है। तो फिलहाल इसको हम यहीं से, अब इसको क्या करना है, जो ये पॉइंट वाला ये पॉइंट है, आप ये पॉइंट देख सकते हैं, आप ये पॉइंट यहाँ से अब आप देख सकते हैं कि हमने यहाँ एक लाइन खींचा हुआ है। आपकी जानकारी के लिए हम बता दें, ये जो लाइन है ये और ये जो पॉइंट है ये आप देख सकते हैं। सबसे पहले आपको ये लंबाई नहीं देखना है, ये साइड आपको केवल यही देखना है कि आपकी कमर की चौड़ाई कितनी है। तो जैसा कि हमने आपको बताया कमर छत्तीस इंची, तो हमने अड़तीस इंची इसकी चौड़ाई यहाँ से लिया हुआ है, यहाँ से हमने चौड़ाई लिया हुआ। अब आपको एक बात का ध्यान और रखना है कि ये जो यहाँ से जो निशान ये ये आ रहा है, ये भाग, ये वाला भाग इतना, ये इसकी साइज में अब आप देख मिला लेना चाहिए। अगर यहाँ देखो उनतीस इंची आ रहा है तो यहाँ भी उनतीस इंच ही आना चाहिए। आप देख सकते हैं यहाँ उनतीस इंची आना चाहिए। तो अब इसको आप कटिंग कर सकते हैं। आप यहाँ से इसको ऐसा पकड़ें और ये पट ये भाग पकड़ कर यहाँ से इसको ऐसा घड़ी कर लें। अब घड़ी करने के बाद में आप यहाँ से सीधा इसको कटिंग कर लें। तो हम इसको इस तरह से कटिंग कर देते हैं। अब ये कटिंग कर लिया हमने। अब इसमें आपको आसन पट्टी कितना निकालना वो भी हम जानकारी आपको बता रहे हैं। अब आप देख सकते हैं कि ये जो पल्ला हमने इस इस तरह से ऐसे कटिंग किया हुआ है, आप देख सकते हैं तीन कोने के है। अब इसको हम इसको ऐसे डबल करेंगे, ऐसे ऐसे फोल्ड करेंगे यहाँ से। अब इसको क्या करेंगे, हम थोड़ा सा हल्का सा यहाँ सेव करेंगे। इस तरह से आप सेव कर सकते हैं ऐसा राउंड से, कि यहाँ से मिला करके यहाँ से इसको सेव कर देना है हल्का सा ऐसे। तो हम इसको सेव कर देते हैं ऐसा, आप देख सकते हैं। अब ये हमने नीचे थोड़ा सा हल्का सा ये ये सेव कर दिया है यहाँ से, आप देख सकते हैं। अब यहाँ आसन पट्टी आपको कितना चौड़ा लगाना है, जैसा कि अगर किसी व्यक्ति को अगर हाइड्रोसील है तो उसकी चौड़ाई जो है आसन पट्टी की सात इंची होनी चाहिए और मीडियम में छः इंच होनी चाहिए। तो सात इंची आप देख सकते हैं यहाँ से हमने निशान लगाया इसको। अगर आप चाहें तो इसको कटिंग कर सकते हैं, नहीं तो आप यहाँ से भी फोल्ड कर सकते हैं, ऐसे जोड़ सकते हैं। तो फिलहाल इसको हम सिलाई करते वक्त बताएंगे हम आपको। तो आप देख सकते हैं हमने यहाँ निशान लगाया हुआ। अब जो कि अब आसन पट्टी आपको निकाल लेना है इसी साइज इसी साइज से, जैसा कि अब अब शेष जो कपड़ा बचा हुआ है ये इसमें आपको आसन पट्टी निकालना है। तो आसन पट्टी हमने आपको बताया, अगर हाइड्रोसील है किसी को तो सात इंची रखें, नहीं तो फिलहाल छः इंच रखें। तो यह मीडियम साइज का Langot है, तो इसलिए हम इसको छः इंच रखते हैं। इसकी तैयारी छः इंच रहेगी। तो इसको हम सात इंच पर कटिंग करेंगे, क्योंकि इसमें थोड़ा क्या है कि उसकी सिलाई जो है वो साइड में सिलाई होगी किनारी, तो इसके लिए कपड़ा आधा आधा इंची ज़्यादा रखना है आपको। तो यहाँ से हम इसको सात इंच पर निशान लगा देते हैं। अब इसको हम यहाँ से सीधा सीधा इसको, अगर आप चाहें तो मार्जिन कर लें, अगर आपको सिंपल नहीं आता तो इस तरह से आप इसको आसन पट्टी को ऐसे निशान लगा लें। और ये जो भाग है यहाँ थोड़ा सा चौड़ा रखना है आपको, तो आपको इस तरह से कटिंग कर लेना है।
अब आप देख सकते हैं हमने यहाँ कटिंग किया हुआ थोड़ा सा चौड़ा। अब इसको क्या करेंगे, हल्का सा यहाँ सेव करेंगे हम, ऐसे यहाँ से भी थोड़ा सा हल्का सा हम सेव कर देंगे। अब ये बरोबर हो गया ऐसे। अब ये जो है थोड़ा सा चौड़ा भाग रहता है जो जो हमने आपको बताया यहाँ आसन पट्टी यहाँ जोड़ने के लिए, इसमें Langot में यहाँ जो जॉइंट होगा, तो इसकी हम स्टिचिंग स्टिचिंग करते वक्त आपको बताएंगे आपको किस तरह से आपको यहाँ ज्वाइन करना है। तो ये आसन पट्टी की लंबाई जो है वो 40 इंची रखना चाहिए। ये जो आसन पट्टी है, ये जो पट्टी है, इसको इसकी लंबाई आपको 40 इंच रखना है, क्योंकि यह डबल साइड में बांधा जाता है, डबल फोल्ड किया जाता है, इसलिए इसकी लंबाई 40 इंची हमेशा रखें। और अब इसको क्या करना है कि अब इसमें जो है नाड़ी नाड़ी पट्टी निकाल लें, और जो अगर आसन पट्टी में कम कपड़े कम पड़ रहे हैं तो उसमें आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो फिलहाल इसमें नाड़ी के लिए कपड़ा आप निकाल सकते हैं। अब आइए हम आपको दिखाते हैं, इसकी स्टिचिंग बताते हैं। जैसा कि आसन पट्टी हो गया कि हमने सिलाई मशीन पर आ गए हैं। अब आप देख सकते हैं कि जो हमने कटिंग में दिखाया, तो इसको क्या करना है, इसको चारों बाजू सिलाई मार लेना है ऐसे। और ऊपर की साइड में जो नाड़ी वाली भाग ऊपर है, यानी ऊपर वाली भाग जो है, उसमें अभी सिलाई आपको नहीं मारना है। जब आप नाड़ी लगाएंगे तभी सिलाई करना है। और जो आसन वाला भाग है, नीचे वाला भाग, तो इसको पहले आपको किनारी यहाँ से इसको किनारी फोल्ड कर लेना है। तो इसको फ़िलहाल हम यहाँ से इसको किनारी साइड में किनारी एक सिलाई मार देते हैं इसमें। तो इसी तरह से आपको भी फोल्ड कर लेना है किनारी सिलाई पहले। तो इसके बाद आगे का प्रोसीजर हम आपको दिखा रहे हैं। इसको पहले हम यहाँ से किनारी इसको फोल्ड कर लेते हैं। अब हमने क्या किया कि इसमें हमने दोनों बाजू से किनारी साइड में फोल्ड कर लिया है। अब आपको लेना है आसन पट्टी। तो आसन पट्टी में भी आपको इसी तरह से आपको आप पहले इसको इसकी लंबाई नाप लें। अगर 40 इंच इसका है तो इसमें आप ज्वाइन कर सकते हैं, यहाँ पे ज्वाइन करके आप इसको बढ़ा सकते हैं। तो फिलहाल इसको हम इसको भी हम दोनों बाजू किनारे सिलाई मार देते हैं। तो ये बॉर्डर पे सिलाई मारना है आपको किनारी एकदम से। इसी तरह से दोनों बाजू, इस साइड भी, इस साइड भी, इस साइड भी, इस साइड इस साइड भी, दोनों साइड आपको सिलाई मार लेना है। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं हमने इसमें दोनों बाजू सिलाई मार दिया है किनारी। अब इसको क्या करना है, हमको इसमें ज्वाइन कर लेना है Langot में आसन पट्टी को। अब जैसा कि आप देख सकते हैं ये जो नीचे वाला पल्ला है आसन पल्ला है। अब ये मियानी ये आसन पट्टी हो गया और इसको हम इसमें इस तरह से इसे लगाएंगे। इसको यहाँ तक हम देखना है हमको कि चौड़ाई इसकी कहाँ तक आ रही है। तो ये जब यहाँ तक बैठ जाएगा ये चौड़ाई आपकी, यहाँ आप देख सकते हैं ऐसे ये ये चौड़ाई बरोबर आना चाहिए। तो आपको यहाँ से निशान लगा लेना है आपको इस तरह से।
तो अब ये इसकी सिलाई इसकी सिलाई दोनों एक सेम आनी चाहिए। तो इसको क्या करेंगे आप, यहाँ से अभी आपको इसको ज्वाइन कर लेना है इसी तरह से, और यहाँ सेंटर में ये जो पॉइंट भाग है ये सेंटर में आना चाहिए, इसके इसके सेंटर में। तो यहाँ हम सेंटर पर हमने लगा दिया है। अब यहाँ से इसको हमको ज्वाइन कर लेना है इस तरह से। तो अब ये आसन वाला भाग हो जाता है, इसलिए यहाँ मजबूत ज़्यादा रहना चाहिए सिलाई। तो अब इसको हम यहाँ से कई बार सिलाइयाँ इसमें मारेंगे ऐसे, और फिर यहाँ से भी इसको सिलाई मार देंगे। तो बरोबर रखना चाहिए, आपको ध्यान देना है। Langot पहनना दोस्तों बहुत अच्छी बात है। जो बच्चे क्रिकेट विकेट खेलते हैं, दो पंद्रह सोलह साल बीस साल के हैं, अट्ठारह साल के हैं, उनके लिए भी Langot पहनना बहुत अच्छा आवश्यक होता है, क्योंकि क्रिकेट खेलने में चोट वोट लग जाती है, इसलिए इसको Langot को पहनना बांधना बहुत अच्छी बात होती है। तो आपके घर में अगर ऐसे कोई बच्चे हैं तो उनके लिए भी आप Langot बनाकर पहना सकते हैं, बांधवा सकते हैं। तो यहाँ से हम इसको फोल्ड करने के यहाँ ऊपर भी फोल्ड कर देंगे, और अब यहीं से हमको घुमा फिरा करके दो तीन चार बार सिलाइयाँ मार लेना है ऐसे। अब यहाँ से भी घुमा कर सिलाई मार लेना है कई बार हमको इस तरह से, फिर ऐसे घुमा घुमा के आप कई बार सिलाइयाँ इसमें मारते जाइए। अब दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं हमने यहाँ कई बार सिलाई मार दिया है, ऐसा घुमा फिरा के ऐसा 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 ऐसा। तो इस तरह से आप मार सकते हैं, क्योंकि आसन वाला भाग होता है नीचे आसन में आएगा, तो इसके लिए इसको मजबूत रहना ज़रूरी होता है। तो अब चलिए हम आपको यहाँ ऊपर वाले भाग में अब नाड़ी यहाँ अटैच कर कैसे करते हैं वो भी दिखा देते हैं, तो वीडियो को ध्यान से देखते रहिए। तो नाड़ी बनाने के लिए आपको दो इंची चौड़े कपड़े काट लेना है, और ये नाड़ी की लंबाई जो है वो चालीस इंची होनी चाहिए। ऐसे ऐसे लंबाई चालीस इंची, ऐसा आप पूरा लंबाई चालीस इंची बना लीजिए। अब नाड़ी आपको बना लेना है दो इंच चौड़ी पट्टी काट करके इसी तरह। तो जैसा कि हमने दो नाड़ी बना लिया है और चालीस चालीस इंची की इसकी लंबाई हमने कर दिया है। तो अब इसमें Langot में हमको अटैच करना है ऊपर वाले भाग में। तो ये जो पॉइंट वाला भाग है इसको हमको जो किनारी फोल्ड किया हमने सीधा रखना है इसको, और इसी तरह इसको हमको यहाँ फोल्ड कर लेना है। तो अब दोस्तों क्या करना है हमको, ये जो नाड़ी है ये हमने यहाँ उठाया और इसको इस तरह से इसमें फंसा करके इसमें दो बार फोल्ड करके अब यहाँ से हमको नाड़ी अच्छे से बैठा करके इस पर सिलाई मार देना है। यहाँ से इसको दो तीन बार यहाँ रिवर्स करना है सिलाई आपको, ताकि यहाँ नाड़ी निकले नहीं, क्योंकि यहाँ खिंचाव आता है, इसलिए नाड़ी को यहाँ मजबूत रहना चाहिए। तो अब इसको हम यहाँ दो तीन बार सिलाई मार दिए हैं। अब यहाँ से भी हमको थोड़ा सा चौड़ी पट्टी बना करके फोल्ड करते जाना है।
इस तरह से थोड़ा यहाँ सिलाइयाँ खींच कर मारे, क्योंकि ये यहाँ आड़ा भाग होता है, अगर ज़्यादा खिंचाव बनेगा तो सिलाई टूट भी सकती है, इसलिए थोड़ा सा खींच कर के मारें। तो इस तरह से हम यहाँ सिलाई मार देते हैं। इसको थोड़ी सी चौड़ी पट्टी मोड़ फोल्ड करके इस तरह से। अब दोस्तों हम यहाँ दूसरे छोर पर पहुँच चुके हैं। यहाँ भी नाड़ी को अच्छी तरह से फंसा लें यहाँ पर, और यहाँ भी दो चार बार सिलाइयाँ मार दें आप फोल्ड करके, ऐसे रिवर्स करके, ऐसे रिवर्स करके यहाँ दो चार भी सिलाइयाँ मार सकते हैं आप। अब यहाँ किनारी भी पर भाई आप एक सिलाई मार सकते हैं ताकि यह मजबूत हो जाए। तो यहाँ भी हमने इसी तरह से आपको आपको सिलाई कर लेना है। तो आप देख सकते हैं कि ये Langot जो है, और अब आप सोच रहे हैं कि इसकी लंबाई कितनी हो जाएगी। इसकी लंबाई तेरह इंची लगभग हो जाती है। तेरह इंची देख देख सकते हैं आप, ये जो आसन पट्टी है यही लंबाई इसकी बनेगी। तो जहाँ से आसन पट्टी ज्वाइंट होता है वहीं से इसकी लंबाई बनती है। तो इसकी लंबाई लगभग तेरह इंची रखना चाहिए, बारह से तेरह इंची तक। तो इस तरह से आप इसकी लंबाई बना सकते हैं। और आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ से जो नाड़ी यहाँ से ज्वाइंट हुई है, यहाँ इस ना इस इस छोर तक छत्तीस इंच तैयार हो चुका है। तो कमर इसकी छत्तीस इंच है, इसलिए छत्तीस इंची यह तैयार हो जाएगा। तो बाकी आसन की पट्टी, ये यहाँ दो आसन पट्टी लग चुकी है, और ये आसन की पट्टी लंबाई चालीस इंची है, नाड़ी की भी लंबाई चालीस इंची है। सारी जानकारी हमने आपको इस वीडियो में दे दिया है। अब मुझे यकीन हो गया है कि आप Langot बनाना सीख गए होंगे। आप अपने घर के लिए, किसी के ग्राहक के लिए भी Langot अच्छी तरह से बना सकते हैं और उनके लिए आप काम कर सकते हैं। तो अगर आपके घर में भी कोई स्टूडेंट है, दौड़ दौड़ लगाते हैं, तो उनके लिए भी Langot बांधना बहुत अच्छी बात है। तो इस तरह से आप बना सकते हैं। अगर आपको Langot बांधना नहीं आता है तो इसका वीडियो हम आपको कमेंट करेंगे तो बना देंगे। तो इसकी बांधने की भी कला आपको हम सिखा देंगे कैसे बांधा जाता है। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। अगर वीडियो पसंद आया तो शेयर, लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। नमस्कार।